तो अब तक हम त्रिकोणमितीय तीन सर्वसमिकाओं को देख चुके हैं। इसमें हम कुछ पदों को पक्षांतर करके अलग अलग रूपों में लिखना सीखेंगे और फिर उसका उपयोग हम आगे प्रश्नों को हल करने के लिए करेंगे। अब देखते हैं सर्वसमिकाओं का रूपांतरण। तो पहला सर्वसमिका है sine square theta plus cos square theta equal to one. ये तो इस रूप में है, इसे हम अलग अलग रूपों में भी लिख सकते हैं और वो कैसे अब हम देखेंगे। इसके लिए आपको बीजगणितीय सर्वसमिका के बारे में भी पता होना चाहिए, जो कि कुछ इस प्रकार है। A प्लस बी का होल स्क्वायर, ये पिछली कक्षा में आप पढ़ के आ चुके हैं। A square plus two A B plus B square, A minus B का whole square equal to A square minus two A B plus B square, और इसी तरीके से A square minus B square equal to A plus B into A minus B. तो ये तीन महत्वपूर्ण सर्वसमिका है जिसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। तो देखिए, इसे sine square theta equal to one minus cos square theta लिख सकते हैं। ये जो साइन स्क्वायर थीटा है ये लेफ्ट साइड में ही है, कॉस स्क्वायर थीटा को हमने पक्षांतर कर दिया तो इस तरफ आकर के माइनस साइन के साथ आ गया। अब देखिए ये वन है, इसको हम वन स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से one square minus cos square theta equal to, ये देखिए A square minus B square equal to A plus B into A minus B, इसे लिखा जा सकता है one plus cos theta into one minus cos theta, और ये किसके बराबर है, साइन स्क्वायर थीटा के बराबर है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं sine square theta equal to one plus cos theta, और ये वन माइनस कॉस थीटा का गुणा हुआ है, तो इस तरफ अगर हम ले जाएं तो यहाँ पर हम इसके भाग में आ जाएगा, तो हमें क्या मिल रहा है, sine square theta upon one minus cos theta equal to one plus cos theta, one plus cos theta. तो इस तरीके से देखिए ये इस रूप में था, इस तरीके से रूपांतरित हो गया है। दूसरा, अभी हमने ये वन माइनस कॉस थीटा को पक्षांतर किया था, अगर हम वन प्लस कॉस थीटा को पक्षांतर कर दें तो क्या मिलेगा, हमें मिलेगा sine square theta upon one plus cos theta equal to one minus cos theta. तो देखिए ये एक ही फार्मूला था, हमने दो अलग अलग रूपों में लिख लिया है। अब देखिए यहाँ पर sine square theta equal to one minus cos square theta है, आप इसको और भी अलग अलग रूपों में लिख सकते हैं, वो कुछ इस तरीके से कि ये जो साइन स्क्वायर थीटा को हमने रिमेन लेफ्ट साइड पे रखा था, आप कॉस स्क्वायर थीटा को रख लीजिए, तो cos square theta equal to हो जाएगा one minus sine square theta. अब ये one minus sine square theta को आप लिख सकते हो one plus sine theta one minus sine theta. अब ये cos square theta equal to one plus sine theta into one minus sine theta है। एक बार आप वन प्लस साइन थीटा को हर में ले आइए लेफ्ट साइड पे, और एक बार ये वन माइनस साइन थीटा को लेफ्ट में ले आइए, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, cos square theta equal to one plus sine theta equal to one minus sine theta. तो ये एक रिजल्ट है।
अब इसे लिख लिया जाए कॉस स्क्वायर थीटा, हम इसको लेफ्ट में लेकर के आ रहे हैं तो cos square theta upon one minus sine theta equal to हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एक सर्वसमिका थी, उसको हमने एक, दो, तीन और चार, चार अलग-अलग रूपों में लिख लिया है। तो ये जो कंसेप्ट है आपको कई सारे प्रश्नों को हल करने के लिए या सिद्ध करने के लिए काफ़ी उपयोगी होगा। तो दूसरा जो हमने सर्वसमिका पढ़ा था ये था sec square theta equal to one plus tan square theta. अब यहाँ पर देखते हैं कि ये जो टेन स्क्वायर थीटा पॉजिटिव है, इधर ला करके हम उसको लेफ्ट साइड में ले आते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, sec square theta minus tan square theta equal to one. ये A square minus B square के फॉर्म में है तो आप इसे ए प्लस बी और ए माइनस बी के रूप में लिख सकते हैं। तो हमें क्या मिल जाएगा, sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta equal to one. एक बार इसको आप लेफ्ट साइड पे रख लीजिए, इसको पक्षांतर कर दीजिए तो हमें क्या मिल जाएगा, sec theta plus tan theta equal to one upon sec theta minus tan theta. तो ये एक रिजल्ट हो गया। इसी तरीके से इसको आप लेफ्ट में रखिए, sec theta minus tan theta equal to one upon sec theta plus tan theta. ये इस तरीके से हमें ये दूसरा रिजल्ट मिल गया। तीसरा सर्वसमिका आपने पढ़ा है cosec square theta equal to one plus cot square theta. तो इसका भी हमें इस तरीके से रूपांतरण कर सकते हैं। ये कॉस स्क्वायर थीटा को लेफ्ट साइड में ले आएंगे तो हमें मिलेगा cosec square theta minus cot square theta equal to one. A square minus B square के फॉर्म पे है, आप लिख सकते हैं cosec theta plus cot theta into cosec theta minus cot theta equal to one. इसको रहने दीजिए, इस पद को पक्षांतर कर दीजिए तो यहाँ से हमें मिलेगा cosec theta plus cot theta equal to one upon cosec theta minus cot theta. ये एक रिजल्ट। दूसरा, इस पद को आप रखिए, पहले पद को पक्षांतर कर दीजिए, यहाँ से मिलेगा cosec theta minus cot theta equal to one upon cosec theta plus cot theta. तो इस तरीके से जो दिए गए हमें सर्वसमिकाएं हैं उसका हम रूपांतरण कर सकते हैं और कई सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। अभी तक हमने जो सर्वसमिकाएं पढ़ी थी या हमें त्रिकोणमितीय फलन के आपसी संबंध के बारे में जो पता था, जैसे कि sine theta upon cos theta equal to tan theta होता है, कोसेक थीटा जो है वो वन बाई साइन थीटा होता है। इस तरीके से आपको काफ़ी सारे संबंध पता है, उसका हम उपयोग करके आगे प्रश्नों को हल करेंगे या फिर सिद्ध करेंगे। तो अगला प्रश्न है सिद्ध कीजिए कि sine theta plus cos theta का whole square equal to one plus two sine theta cos theta. जब भी हमें सिद्ध करना हो, चार अलग अलग विधियों के द्वारा हम सिद्ध कर सकते हैं। पहली विधि ये कि आप लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट कीजिए, आप राइट हैंड साइड में पहुंच जाएंगे। दूसरी विधि, राइट हैंड साइड से स्टार्ट कीजिए, आप लेफ्ट हैंड साइड पे पहुंच जाएंगे। तीसरी विधि, आपको कुछ पता है, कोई एक संबंध आपको पता है और आप उसको सॉल्व करते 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 left hand side equal to right hand side ले आते हैं। और चौथी विधि ये कि लेफ्ट हैंड साइड को आप कुछ सॉल्व कीजिए कुछ हद तक, जहाँ तक वो हल हो रहा है, अब वहाँ तक जा कर के रोक दीजिए। राइट हैंड साइड को लेकर के चलिए, सॉल्व करते करते जाइए, जहाँ तक आप हल कर सकते हैं हल कीजिए। तो आप देखेंगे कि ये जो स्थिति है और ये जो स्थिति है, ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो इस तरीके से ये आगे चल करके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल हो जाते हैं। तो इन चार अलग अलग विधियों के द्वारा आप दिए गए कथन को सिद्ध कर सकते हैं। तो इस प्रश्न में हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में दिया गया है sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर। आपको पता है कि a plus B का जो होल स्क्वायर होता है, ये होता है a square plus two a b plus b square. इसका हम यहाँ पर उपयोग करने वाले हैं। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, a का स्क्वायर मतलब sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta. देखिए ये कैसे आया, साइन थीटा का अगर आप स्क्वायर करेंगे तो वो हो जाता है साइन स्क्वायर थीटा। ये थीटा कांस्टेंट है, फंक्शन का स्क्वायर हो रहा है, तो यहाँ पर ये साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा। Sine square theta plus cos square theta हमने पढ़ा है, ये वन होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। तो आप लिखेंगे one plus two sine theta cos theta. क्यों? Sine square theta plus cos square theta ये वन के इक्वल होता है सर्वसमिका से। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड में हम लेकर के चले थे और हम ये पहुंच चुके हैं राइट हैंड साइड में, तो इस तरीके से ये आ गया राइट हैंड साइड। तो left hand side equal to right hand side से ये प्रूफ होता है कि sine theta plus cos theta का whole square equal to one plus two sine theta cos theta. तो अब हमें सिद्ध करना है sine cube theta plus cos cube theta equal to sine theta plus cos theta into one minus sine theta cos theta. इसे हल करने के लिए हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। वैसे दोनों अलग अलग विधि से हल कर सकते हैं, लेफ्ट से चल के राइट पे पहुंच सकते हैं और राइट से सॉल्व करते हुए हम लेफ्ट पे पहुंच सकते हैं। तो चलिए पहली विधि देख लेते हैं। यहाँ पर हम लेफ्ट हैंड साइड से सॉल्व करेंगे तो a cube plus b cube, ये जो बीजगणितीय सर्वसमिका है ये आपको पता होना चाहिए, ये होता है a plus b into a square plus b square minus a b. तो इसका हम उपयोग करेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे, तो हमें क्या मिल जाएगा, sine cube theta plus cos cube theta equal to a plus b. इसका मतलब क्या, sine theta plus cos theta.
फिर A square plus B square, A square का मतलब है साइन स्क्वायर थीटा और बी स्क्वायर क्या है? Cos square theta, minus A B तो हो जाएगा minus sine theta cos theta. इसे अब और आगे हल करेंगे तो ये sine theta plus cos theta remain रहेगा। अब देखिए sine square theta plus cos square theta हमने पढ़ा ये वन के इक्वल होता है, तो यहाँ से हम इसको लिख देंगे one minus sine theta cos theta. ये क्यों? Sine square theta plus cos square theta equal to one, ये सर्वसमीका से होता है। तो यहाँ पर देखिए कि ये हमें वैल्यू मिल रही है और ये राइट हैंड साइड के इक्वल है। तो इस तरीके से देखिए कि हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चले थे और राइट हैंड साइड पे पहुँच चुके हैं, तो इस तरीके से ये सिद्ध होता है। तो पहली विधि में हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चले थे, अब राइट हैंड साइड में पहुँच गए। अब दूसरी विधि में हम राइट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। राइट हैंड साइड में क्या दिया गया है? Sine theta plus cos theta into one minus sine theta cos theta. ये जो वन है आप इसे रिप्लेस कर दीजिए sine square theta plus cos square theta से, तो sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। इसका हम उपयोग करेंगे, यहाँ पर इसका मान रख देंगे, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? Sine theta plus cos theta one, यहाँ पर हम लिख रहे हैं sine square theta plus cos square theta minus sine theta cos theta. ये वाला जो पद है हमने उसको एज it is लिख दिया। अब गुणा करेंगे, साइन थीटा का पूरे पद के साथ गुणा, फिर कॉस थीटा का पूरे पद के साथ गुणा। चलिए साइन थीटा पहले हम लिख लेते हैं, sine theta into sine square theta plus cos square theta minus sine theta cos theta, फिर प्लस ये cos theta, cos theta into ये पूरा का पूरा पद sine square theta plus cos square theta minus sine theta cos theta. अब आगे हल करते हैं, साइन थीटा और साइन स्क्वायर थीटा का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा साइन क्यूब थीटा। फिर ये साइन थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा का गुणा करेंगे आपको मिलेगा sine theta cos square theta. फिर ये साइन थीटा कॉस थीटा का गुणा साइन थीटा से करेंगे तो साइन स्क्वायर थीटा और ये कॉस थीटा, फिर प्लस कॉस थीटा और साइन स्क्वायर थीटा, तो यहाँ से मिल जाएगा sine square theta cos theta. क्रम महत्वपूर्ण नहीं है, आप कॉस थीटा को भी पहले लिख सकते हैं। फिर ये कॉस थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा का गुणा करेंगे मिल जाएगा कॉस क्यूब थीटा, फिर माइनस साइन, ये प्लस और ये माइनस है तो गुणा माइनस हो जाएगा। साइन थीटा और कॉस थीटा में कॉस थीटा का गुणा कर रहे हैं तो यहाँ से मिलेगा sine theta into cos square theta. देखिए sine square theta cos theta यहाँ पर निगेटिव साइन के साथ है और यहाँ पर पॉजिटिव साइन के साथ है, ये दोनों पद कैंसिल हो जाएंगे। उसी तरीके से ये sine theta cos square theta minus sign के साथ में और यहाँ पर ये प्लस साइन के साथ में, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो अल्टीमेटली हमारे पास क्या वैल्यू बचेगी, ये होगी sine cube theta plus cos cube theta. देखिए, इसमें हम राइट हैंड साइड को लेकर के चले थे और हम लेफ्ट हैंड साइड पे पहुंच चुके हैं, तो इस तरीके से सिद्ध होता है कि left hand side equal to right hand side, जो कि यह है sine cube theta plus cos cube theta equal to sine theta plus cos theta into one minus sine theta cos theta. अगला प्रश्न है जहां पर हमें सिद्ध करना है साइन का power four theta minus cos का power four theta equal to sine square theta minus cos square theta. तो अगर आप लेफ्ट हैंड साइड को देखें तो ये बड़ा आसान है। चलिए लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में है साइन का power four theta minus cos का पावर फोर थीटा, इसे हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा का square minus cos square theta का स्क्वायर। अल्टीमेटली जब इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा साइन का पावर फोर थीटा और इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा कॉस का पावर फोर थीटा। ये A square minus B square के फॉर्म में मिल रहा है। अब ये क्या होता है, A square minus B square equal to हम लिखेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी। यदि ए को रिप्लेस कर दिया जाए साइन स्क्वायर थीटा से और बी को रिप्लेस कर दिया जाए कॉस स्क्वायर थीटा से तो हमें यह मिल जाएगा। तो चलिए लेफ्ट हैंड साइड में ये जो पद है इसके हम आगे हल कर रहे हैं। यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, ये ए प्लस बी, तो sine square theta plus cos square theta और फिर A minus B, sine square theta minus cos square theta. आपको ये पता कि sine square theta plus cos square theta one होता है, थोड़ी देर पहले हमने सर्वसमीका में देखा था, तो उसका मान हम यहाँ पे रख देते हैं। तो one into sine square theta minus cos square theta, क्यों, sine square theta plus cos square theta one होता है, ये रीज़न लिखना जरूरी है। वन से इसका गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा वही पद sine square theta minus cos square theta. देखिए लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चले थे और हम राइट हैंड साइड पे पहुंच चुके हैं, तो इस तरीके से यह सिद्ध होता है कि left hand side equal to right hand side, that means sine का पावर फोर थीटा माइनस कॉस का power four theta equal to sine square theta minus cos square theta. Similarly आप राइट हैंड साइड को लेकर के चल सकते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में पहुंच जाएंगे। चलिए दूसरे विधि से भी देख लेते हैं। राइट हैंड साइड से हम स्टार्ट कर रहे हैं, ये है sine square theta minus cos square theta. तो किसी भी पद में हम एक का गुणा करेंगे तो हमें वही पद मिलेगा, तो हम लिख लेते हैं इंटू वन, और वन को हम रिप्लेस कर देते हैं इससे sine square theta plus cos square theta से। तो sine square theta minus cos square theta into sine square theta plus cos square theta.
ये देखिए a plus B और a minus B के फॉर्म पे हम लिख पाएँगे a square minus b square. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा का square minus cos square theta का स्क्वायर। तो अल्टीमेटली हमें मिल गया साइन का power four theta minus cos का power four theta. Right hand side में लेकर के चले थे, लेफ्ट हैंड साइड में पहुँच चुके हैं, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं left hand side equal to right hand side सिद्ध हुआ। तो चलिए आगे प्रश्न देखते हैं जहाँ पर हमें सिद्ध करना है टेन का power four theta plus tan square theta equal to sec का power four theta minus sec square theta. तो इसे सिद्ध करने के लिए आपको पता होना चाहिए एक सर्वसमीका जो कि टेन और सेक के बीच में एक संबंध को दर्शाता है, जो कि है one plus tan square theta equal to sec square theta. Left hand side को लेकर के भी चल सकते हैं, राइट हैंड साइड में पहुंच जाएंगे, राइट को लेकर के लेफ्ट में भी पहुंच सकते हैं। लेकिन इसमें हम एक लेकिन इसमें हम आगे देखते हैं, लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलेंगे, एक पर्टिकुलर स्टेट में जाकर रुक जाएंगे, उसी तरीके से राइट को लेकर के चलेंगे और एक स्टेज में जाकर के रुक जाएंगे और हम देखेंगे कि दोनों स्थिति आपस में बराबर है। तो चलिए लेफ्ट हैंड साइड से लेकर के चलते हैं, टेन का power four theta minus tan square, left side को लेकर के चलते हैं, टेन का power four theta plus tan square theta. तो यहाँ से हम टेन स्क्वायर थीटा को कॉमन ले सकते हैं। तो पहले पद से जब टेन स्क्वायर थीटा को कॉमन लेंगे तो बचेगा यहाँ पर tan square theta plus one. और आपको पता है कि one plus tan square theta equal to होता है सेक स्क्वायर थीटा। यहाँ पर वैल्यू पुट कर दीजिए, मिल जाएगा tan square theta into sec square theta. इसे हम वन दे करके चलते हैं। अब राइट हैंड साइड पर चलते हैं, सेक का power four theta minus sec square theta, इसे हम आगे सॉल्व करते हैं। तो देखिए दोनों पद में हम सेक स्क्वायर थीटा को कॉमन ले सकते हैं। तो सेक स्क्वायर थीटा को जब हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पर आएगा sec square theta minus one. अब फिर यहाँ पर जो रिलेशन है आपके पास sec square theta equal to one plus tan square theta, तो हम क्या करते हैं, ये जो वन है उसको पक्षांतर कर देते हैं। तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर, tan square theta equal to sec square theta minus one. तो ये sec square theta minus one को हम लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से आप लिख दीजिए सेक स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। ये लेते हैं दूसरा। तो देखिए पहले और दूसरे दोनों का जो राइट हैंड साइड इक्वल है तो ऑब्वियस सी बात है कि लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं एक व दो से कि टेन का power four theta plus tan square theta equal to sec का power four theta minus sec square theta. अब चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर है one minus cos A upon sine A equal to sine A upon one plus cos A. ये हमें सिद्ध करना है। तो बड़ा आसान है, अगर आपने थोड़ी देर पहले हमने जो सर्वसमीका है उसको अलग अलग रूपों में बदल कर देखा था, वो उसी फॉर्मेट पे है। देखिए, अगर इन दोनों का तिर्यक गुणा कर दिया जाए, साइन ए और साइन ए, तो आपको मिल जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। और इस पद और इस पद का गुणा किया जाए तो देखिए ए प्लस बी है और ऊपर में ए माइनस बी है, तो आपको क्या मिल जाएगा, A square minus B square. That means A one square mean one minus cos square theta equal to sine square theta. और इसको जब आप हल करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, sine square theta plus cos square theta equal to one, जो कि एक सर्वसमीका है। तो अपने आप में सर्वसमीका तो खुद से सिद्ध है या स्वतः सिद्ध है, उसे सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब ये कि हमें जो ये दिया गया है ये सत्य है या फिर इसे और सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए आगे चलते हैं। तिर्यक गुणा करने पर इस पद का गुणा इस पद के साथ करेंगे तो मिल जाएगा one minus cos A into one plus cos A. इस पद का गुणा इस पद के साथ करेंगे आपको मिल जाएगा sine square A. A minus B A plus B, A square minus B square equal to sine square A. इसको इस तरह पक्षांतर कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा one equal to sine square A plus cos square A, या फिर sine square A plus cos square A equal to one, तो जो कि सर्वसमीका है, स्वतः सर्वसमीका है। अतः यहाँ पर ये जो पहला अगर इसे समीकरण दिया जाए तो ये सिद्ध होता है कि one minus cos A upon sine A equal to sine A upon one plus cos A. क्यों? यह सर्वसमीका है, यह सर्वसमीका है। अतः ये जो कथन दिया गया था one minus cos A upon sine A equal to sine A upon one plus cos A सिद्ध होता है। अब इसी को आप दूसरे तरीके से भी लेकर के चल सकते हैं। सर्वसमीका हम जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा या sine square A plus cos square A equal to one होता है। अब ये कॉस स्क्वायर ए को पक्षांतर कर दीजिए, मिल जाएगा sine square A equal to one minus cos square A. One को वन स्क्वायर लिख सकते हैं, ये A square minus B square के फॉर्म पे है। यहाँ से आप इसको लिख सकते हैं one minus cos A into one plus cos A. यहाँ पर साइन स्क्वायर ए है। अब यहाँ पर जो साइन स्क्वायर ए है उसके एक पद को हम इस तरह पक्षांतर कर देते हैं तो मिल जाएगा one minus cos A upon sine A. तो यहाँ पर एक साइन ए बच जाएगा, sine A into sine A that is sine square A. और यहाँ पर ये जो वन प्लस कॉस ए है उसको पक्षांतर कर देते हैं तो इधर इस पद में ये गुणा हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड में ये भाग में आ जाएगा, तो वन माइनस कॉस ए।
तो इस तरीके से ये सिद्ध होता है कि sine A upon one plus cos A equal to one minus cos A upon sine A. ये जो लेफ्ट में लिखा है वो इस तरफ राइट में है और ये राइट में जो लिखा है वो इसमें लेफ्ट तरफ है। तो इस तरीके से आप एक ही प्रश्न को अलग-अलग तरीके से सिद्ध कर सकते हैं या फिर हल कर सकते हैं। अगला प्रश्न है जहाँ पर हमें सिद्ध करना है root over one plus sine theta upon one minus sine theta equal to one plus sine theta upon cos theta equal to sec theta plus tan theta. ये हमें प्रूफ करना है। तो ये जो प्रथम पद है इसे हम लेकर के चलते हैं। तो one plus sine theta upon one minus sine theta. अब इस तरीके के प्रश्न को हल करने के लिए हम क्या करते हैं, हर का परिमेयकरण करते हैं। और हर का परिमेयकरण कैसे करते हैं, हर में जो राशि है उसके संयुग्मी से गुणा और भाग करते हैं। तो चलिए आगे करते हैं। Square root over one plus sine theta upon one minus sine theta, इसका संयुग्मी one plus sine theta upon one plus sine theta. अब देखिए वन प्लस साइन थीटा और वन प्लस साइन थीटा दो बार है, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं वन प्लस साइन थीटा का स्क्वायर, और नीचे ये ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म पे है, तो ये क्या होता है A square minus B square. तो यहाँ से हो जाएगा one square minus sine square theta. और चूंकि आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा cos square theta equal to one minus sine square theta. तो यहाँ पर ये जो one minus sine square theta है उसके जगह में हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये जब आगे हल करेंगे तो क्या मिल जाएगा, वन प्लस साइन थीटा का स्क्वायर है अपॉन ये है कॉस स्क्वायर थीटा। देखिए ये, ये जो पद है वन प्लस साइन थीटा इसका स्क्वायर है और नीचे में कॉस स्क्वायर थीटा है, तो ये जो वर्गमूल है और ये वर्ग है दोनों कैंसिल हो जाएंगे आपस में, तो हमें मिल जाएगा one plus sine theta upon cos theta. Cos square theta है, इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो मिल जाएगा कॉस थीटा। तो यहाँ पर ये जो अगर इसे प्रथम पद लेकर के चलें तो पहला जो है वो दूसरे के इक्वल है, तो फर्स्ट इक्वल टू सेकंड। अब ये जो पद है इसे हम और आगे हल करते हैं तो हम यहाँ तक भी पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पर one plus sine theta upon cos theta है, इन दोनों पदों को अलग-अलग कर लीजिए। इसका मतलब है वन अपॉन कॉस थीटा लिखिए plus sine theta upon cos theta लिख लीजिए, और वन अपॉन कॉस थीटा आपको पता है ये सेक थीटा के इक्वल होता है और sine theta upon cos theta ये टेन थीटा के इक्वल होता है।
तो यहाँ पर एक और दो से हम ये लिख सकते हैं कि one plus sine theta upon one minus sine theta equal to one plus sine theta upon cos theta equal to sec theta plus tan theta. देखिए, इस पद को लेकर के चले थे, हमें ये पद मिल गया और इसी पद को हम और आगे हल किए, हमें ये पद मिल गया। इसका मतलब ये कि पहला पद दूसरे पद के बराबर है और दूसरा पद तीसरे पद के बराबर है, तो पहला पद तीसरे पद के बराबर होगा। तो इस तरीके से यह जो कथन है यह सिद्ध होता है।